हेलो स्टूडेंट्स तो आइए हम लोग देखते हैं एक नया टॉपिक। टॉपिक का नाम है रेडियो सक्रिय पदार्थ की औसत आयु या माध्य आयु। अब देखिए, पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं क्या? तो रेडियो सक्रिय पदार्थ के अर्ध आयु। अर्ध आयु यानी हाफ़ लाइफ के बारे में पढ़ चुके हैं, एवरेज या मीन लाइफ यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। अगर आपको हाफ़ लाइफ का वीडियो देखना है अर्ध आयु का, तो आप पीछे जाके प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। तो आइए देखिए पढ़ते क्या लिखा हुआ है कि किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ के कुल परमाणुओं की आयु का योग एवं सक्रिय परमाणुओं की कुल संख्या का अनुपात औसत आयु कहलाता है। यानी कि जो भी सक्रिय परमाणु है उसका टोटल का क्या निकालना है, आयु योग निकालना है। यानी कि सारे परमाणुओं का जितना भी आयु है, जितने समय में वो खत्म हो जाता है, तो मान लीजिए एक परमाणु पांच सेकंड में खत्म हो रहा है तो उसका आयु कितना है, पांच सेकंड है। उसी तरह से इसमें जितने भी रेडियो सक्रिय पदार्थ में परमाणु होंगे सबका आयु निकालेंगे और सबके आयु को जोड़ेंगे, योग निकालेंगे तो कुल आयु हो जाएगा। और उसमें जितने भी परमाणु उन परमाणुओं की संख्या से भाग करेंगे तो औसत निकल जाएगा। जैसा कि औसत के बारे में आप लोग जानते होंगे हमेशा से। अभी देखिए औसत आयु को यहाँ एक इस सिंबल इसको टाउ पढ़ते हैं, टाउ से लिखा जाता है। और यहाँ पे इस सभी परमाणुओं के आयु का योग को क्या चीज से लिखेंगे हम, टी टोटल। अब बटा में क्या होगा, एन जीरो, सभी परमाणुओं की संख्या एन जीरो। तो परमाणुओं की संख्या क्या होती है, तो शुरू में जब सक्रियता शुरू नहीं हुई थी, यानी कि विखंडन शुरू नहीं हुआ था, उस समय जितना परमाणु होगा उस शुरुआत में परमाणु की संख्या एन जीरो होता है, और वही ना सभी परमाणु होगा, क्योंकि विखंडन हुआ नहीं है तो शुरू में इतना ही परमाणु रहता है। तो आप देख लिए कि सभी परमाणुओं की आयु का योग और अनुपात क्या है, सभी परमाणुओं की संख्या, इसी को क्या कहते हैं, रेडियो सक्रिय पदार्थ की औसत या माध्य आयु कहते हैं। अब देखिए ये औसत आयु है, इसका आपको क्या निकालना पड़ेगा, तो व्यंजक भी ज्ञात करना पड़ेगा। तो व्यंजक के लिए क्या होगा, तो आपको पता है छह समीकरण, छह समीकरण एन बराबर N naught e to the power minus lambda t. अभी छह समीकरण क्या होता है, कैसे ये आया है, इसके लिए भी प्लेलिस्ट में आप वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे एन क्या है, तो बचे हुए परमाणुओं की संख्या, और एन नॉट क्या है, शुरू में परमाणुओं की संख्या, ठीक है। तो एन जहां भी आएगा समझ जाइएगा बचे हुए परमाणुओं की संख्या कह रहा है, और एन नॉट क्या है, शुरू में जितना परमाणु था, तो शुरू में कुल परमाणु था। अब देखिए क्या है कि इस समीकरण को t के सापेक्ष, समय t के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलन करने पर, अवकलन मतलब डिफरेंशिएशन करने पर, तो डिफरेंशिएशन देख लीजिए, n का differentiation d by d t t के सापेक्ष हुआ और इस पूरे का डिफरेंशिएशन हो गया। अब आपको पता है डिफरेंशिएशन आप जानते होंगे, तो t के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो t वाला ही वेरिएबल है, ये तो कांस्टेंट हो गया। तो कांस्टेंट कहाँ जाता है, बाहर। बाहर क्यों, क्योंकि कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन नहीं होता, तो एन नॉट बाहर, d e to the power minus lambda t बटा डी टी। अब देखिए e का पावर आपको पता है पहले से कि e का पावर कुछ भी हो उसका डिफरेंशिएशन वही होता है। हम लोग जैसे जानते हैं ना e to the power x का differentiation e to the power x, तो देखिए इसका तो x है नहीं, लेकिन मन में मान के चल रहे हैं कि अगर x है तो e to the power minus lambda t का डिफरेंशिएशन क्या होगा, e to the power minus lambda t होगा। लेकिन चूंकि x नहीं था तो इस जो भी था उसका एक बार डिफरेंशिएशन करके इसमें गुना करना होगा।
तो माइनस लेमडा टी का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो इसमें भी देखो लेमडा क्या है, कांस्टेंट है माइनस वाला। तो ये देखो माइनस साइन यहाँ बाहर आ गया और लेमडा भी क्या आ गया बाहर। सिर्फ डिफ्रेंशिएशन क्या होगा टी का, तो टी का डिफ्रेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में वन होता है, तो वन से अगर गुना भी कर देंगे तो उतना ही रहेगा ये। देखो तो डी एन बटा डी टी क्या है, minus N naught lambda e to the power minus lambda t, ठीक है। अब देखो ये डी टी को इधर आके गुना कर देंगे तो गुना कर दिए और ये हमारा क्या हो गया, समीकरण एक हो गया। अब यहां से अच्छे से समझने की बात है कि देखो इसमें क्या है, अगर टी समय बीत चुका है तो टी समय बीत चुका है तो कितने परमाणु मान लेते हैं कि डीएन परमाणु का क्षय हो गया, खत्म हो गया। तो अब इसका मतलब है एक परमाणु का क्या आयु है यार, टी, तो डीएन परमाणु का क्या आएगा कुल आयु, तो डीएन गुने टी होगा कि नहीं होगा। जैसे मान लो कि एक परमाणु का आयु पांच सेकंड है तो बीस परमाणु का आयु कितना होगा, बीस गुने पांच सौ हो जाएगा। उसी तरह से अगर एक परमाणु का समयकाल टी है तो डीएन परमाणु के लिए क्या होगा, टी इंटू डीएन कुल आयु, ठीक है। तो, तो डीएन का निकला ना, लेकिन हमको निकालना किसका था, हमको निकालना था, अब देखो सभी परमाणु, तो सभी परमाणु के निकालने के लिए हम टी टोटल करते थे, तो देखो यहाँ पे टी टोटल भी है। अब सभी परमाणु का कैसे निकालेंगे, तो इस डीएन का समाकलन करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे कहां से कहां तक। तो सभी परमाणु का आयु का योग निकालना है तो सभी परमाणु का आयु का योग कैसे निकलेगा, तो जब तक सभी परमाणु खत्म नहीं हो जाएगा टूट के तो आयु का योग पता नहीं चलेगा। तो शुरुआत में परमाणु कितना था, तो एन जीरो, और खत्म हो गया तो परमाणु कितना बचा, जीरो। तो एन जीरो से लेकर जीरो तक अगर इसको हम समाकलन कर दें, इंटीग्रेट कर दें, तो सभी परमाणुओं की आयु का योग निकल जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, इसको करने लगे तो अब डीएन है हमारे पास, तो डीएन का वैल्यू हमको पता है, यहाँ पे डाल देंगे डीएन का वैल्यू। अब मॉड में क्यों लिए है, मॉड में इसलिए लिए है कि आयु कभी माइनस में होता है क्या, नहीं होता। ये जो वैल्यू माइनस में था मॉड उसको क्या चीज में कर देगा, प्लस में। तो समीकरण एक से डीएन का मान रखने पर, अब देखो समीकरण एक से डीएन का मान रखे तो यहाँ माइनस साइन के साथ आ गया ना, ये पूरा आ गया। अब चूंकि मॉड है तो माइनस खत्म हो जाएगा। और एक और बात समझाते हैं, अब फिर इसका इंटीग्रेशन होगा तो dt है, तो dt है तो जिस पे टी है, जैसे ई पर माइनस लेमडा टी है तो इसका इंटीग्रेशन होगा इस टी का होगा, लेकिन माइनस लेमडा और एन जीरो पे तो कुछ नहीं है टी, तो ये दोनों क्या होगा, कांस्टेंट है, और कांस्टेंट है तो कहाँ चला जाएगा, बाहर चला जाएगा। समझ में आ रहा है, कांस्टेंट कहाँ चला जाता है, बाहर। तो आप इसको देख सकते हो यहाँ पर, है ना, <clears throat> कांस्टेंट क्या हो गया हमारा, लेमडा एन जीरो बाहर हुआ। आपको माइनस कहाँ गया, तो आपको पता है कि मॉड है यहाँ पे, देखो मॉड के कारण प्लस में बदल गया। एन बराबर एन जीरो से लेकर जब तक पूरा परमाणु खत्म नहीं हो जाए, T to the power minus lambda T D T. अब देखो जब एन बराबर एन जीरो था, यानी बचे हुए परमाणु और शुरू का परमाणु दोनों बराबर था, तो बचा हुआ परमाणु का मतलब क्या हुआ कि कुछ परमाणु टूट गया। अब ये दोनों शुरू के परमाणु के बराबर ही है, तो यानी कि कोई भी परमाणु टूटा नहीं है। तो कोई भी परमाणु कब नहीं टूटेगा, जब उसका विखंडन शुरू ही नहीं रहेगा। तो विखंडन शुरू ही नहीं हुआ होगा उस समय समय क्या रहेगा, जीरो, तो टी बराबर जीरो। तो जब एन बराबर एन जीरो तो टी बराबर जीरो। लेकिन जब एन बराबर जीरो हो गया यानी कि सभी परमाणु टूट के खत्म होगा, तब टी क्या होगा, तो आपको हम बता देते हैं कि टी इन्फिनिटी होगा। क्यों? क्योंकि सभी परमाणु टूट के खत्म हो गए, यानी कि रेडियो सक्रियता वो विखंडन पूरा कंप्लीट हो गया। और किसी भी पदार्थ का रेडियो सक्रियता कंप्लीट होने में अनंत समय लगता है, है ना, इसलिए उसका टाइम कितना हो जाएगा, अनंत।
तो अगर हम टाइम के रेस्पेक्ट में समाकलन करना है तो लिमिट हमको टाइम वाला डालना होगा ना। तो यहाँ जब एन ज़ीरो के जगह पे टाइम क्या था? ज़ीरो तो ज़ीरो डाल देंगे। इसके जगह पे क्या था टाइम? इन्फिनिटी तो इन्फिनिटी डाल देंगे। तो देखो, अब उसके लिए ये जो समीकरण हमारा दो है, वो समीकरण दो किसमें बदल जाएगा? सब कुछ वही रहेगा, यही वाला, सिर्फ़ इसका लिमिट बदलेगा, ज़ीरो से लेकर कहाँ तक? इन्फिनिटी तक। अब देखो, इसको यू मानेंगे और इसको भी मानेंगे, ठीक है? यू भी रूल लगाएँगे यहाँ पे समाकलन में। यू भी रूल का मतलब होता है बाई पार्ट्स। तो बाई पार्ट्स से समाकलन होगा इसका। तो बाई पार्ट्स से समाकलन अगर हम लोग करते हैं तो सबसे पहले क्या होता है आपको बताते हैं, समाकलन होता है भी का। तो ई का पावर माइनस लेमडा टी का समाकलन क्या होगा? तो ई का पावर माइनस लेमडा टी का समाकलन होगा। टी तो ऐसे ही गुना ही रहेगा हमारे पास, टी गुना रहेगा, ई का पावर माइनस लेमडा टी होगा, क्योंकि आपको पता है कि ई का पावर एक्स का समाकलन ई का पावर एक्स ही होता है। तो यहाँ पर ई का पावर एक्स नहीं मान के इसको मन में एक्स मान लेंगे तो वही होगा। और आप डिफ्रेंसिएशन में यहाँ देखे थे कि जो डिफ्रेंसिएशन अलग से किया गया था तो उसका डिफ्रेंसिएशन करके इसमें क्या किए थे? गुना। लेकिन यहाँ पे चूँकि माइनस लेमडा टी और समाकलन कर रहे थे, यहाँ गुना नहीं करेंगे, इसका अलग से डिफ्रेंसिएशन करके भाग करेंगे। तो आपको ये देखा होगा यहाँ पर कि जब डिफ्रेंसिएशन इसका करेंगे तो टी का होगा डिफ्रेंसिएशन माइनस लेमडा बाहर रहेगा और टी का डिफ्रेंसिएशन वन होता है तो इस पूरे का डिफ्रेंसिएशन क्या आएगा? माइनस लेमडा इंटू वन तो यानी कि माइनस लेमडा तो माइनस लेमडा से इसमें क्या करेंगे हम लोग? भाग भी कर देंगे। और इसका लिमिट कहाँ से कहाँ तक है? ज़ीरो से लेकर इन्फिनिटी तक। ठीक है? उसके बाद फिर बाई पार्ट्स में नियम होता है माइनस साइन दीजिए। अब फिर अब आप डिफ्रेंसिएशन करिए किसका? यू का। तो टी का डिफ्रेंसिएशन वन होता है तो वन लिखेंगे हम लोग। और गुना करेंगे किसमें? इसका फिर एक बार समाकलन करेंगे। तो इसका फिर एक बार समाकलन करेंगे तो क्या निकलेगा? ई का पावर माइनस लेमडा टी बटा माइनस लेमडा। और फिर जो ये दो गो आया, देखिए इसका डिफ्रेंसिएशन और इसका समाकलन करके जो आया, उसका इंटीग्रेशन फिर से करेंगे एक बार। तो ज़ीरो से इन्फिनिटी तक कर दिए फिर से इंटीग्रेशन, ठीक है? अब देखो ये बराबर क्या आने वाला है, लेमडा एन ज़ीरो। अब इसका तो देखो क्या होता है, अब समझो बात को। एक बार हम क्या डालेंगे, अपर लिमिट इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी डालेंगे यहाँ टी के जगह पर, यहाँ भी डालेंगे, तो यहाँ इन्फिनिटी हुआ और टी के जगह पर इन्फिनिटी डालेंगे तो देखो क्या आएगा, e to the power infinity आ जाएगा, इन्फिनिटी में कुछ से भी गुना करेंगे इन्फिनिटी, और ई का पावर इन्फिनिटी का वैल्यू क्या होता है पता है, ज़ीरो, तो एक ज़ीरो आ गया यहाँ पर, माइनस। अब लोअर लिमिट डालेंगे तो लोअर लिमिट टी के जगह जैसे ही ज़ीरो डालेंगे तो ज़ीरो गुने कुछ भी करेंगे तो क्या आ जाएगा, ज़ीरो। समझ में आया बात? अब फिर देखो माइनस साइन, अब इसका जो सेम हमारा होने वाला है वो क्या होने वाला है, तो अब देखो इसमें क्या है कि वन बाई लेमडा को बाहर निकालेंगे तो माइनस साइन से माइनस साइन मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस, और वन बाई लेमडा क्या आ जाएगा बाहर। सिर्फ इंटीग्रेशन किसका होगा, तो सिर्फ इंटीग्रेशन होगा आपको e to the power minus lambda t का, क्योंकि तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा ना, तो e to the power minus lambda t का इंटीग्रेशन आप लोग को पता है कि क्या होता है, तो e to the power minus lambda t का होता है e to the power minus lambda t, अब बटा में लेमडा, और फिर इसका लिमिट कहाँ से कहाँ होगा, जीरो से इन्फिनिटी तक, ठीक है। अब देखो इसको फिर हम ये लेमडा को बाहर ले लेंगे तो लेमडा स्क्वायर हो जाएगा और जीरो जीरो तो खत्म हो जाएगा, तो बराबर लेमडा एन जीरो इंटू क्या हो जाएगा हमारे पास? अच्छा ये माइनस लेमडा है। अब देखो माइनस साइन इसमें आएगा तो फिर माइनस इंटू प्लस क्या आने वाला है? माइनस ही आने वाला है। तो आप इसमें देख सकते हो क्या आ जाएगा हमारे पास माइनस वन बटा लेमडा स्क्वायर और इसमें क्या आएगा? फिर आप देखो तो एक बार डालेंगे इन्फिनिटी तो ई का पावर क्या आएगा? इन्फिनिटी माइनस एक बार क्या आएगा? ई का पावर ज़ीरो। अब ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया था यहाँ ज़ीरो ज़ीरो क्यों हुआ था? क्योंकि एक बार इन्फिनिटी आया तो ज़ीरो आया था, लेकिन एक बार यहाँ टी था तो ज़ीरो गुना किए थे इसलिए आ गया। यहाँ इसमें टी गुना नहीं है तो ज़ीरो डालेंगे तो अब ज़ीरो नहीं होगा। टी रहता गुना तब ना ज़ीरो डालते तो ज़ीरो गुने समथिंग कुछ भी हो जाता, ज़ीरो हो जाता, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो क्या होगा, लेमडा एन ज़ीरो और इंटू माइनस वन बटा लेमडा स्क्वायर, इसका वैल्यू ज़ीरो और इसका वैल्यू माइनस वन, किसी भी चीज का पावर ज़ीरो हो जाता माइनस वन। अब माइनस वन से इसमें गुना हुआ तो माइनस गुना माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो lambda N zero into plus हो गया ये लेमडा स्क्वायर, यहाँ लेमडा से स्क्वायर कट गया तो हमारे पास वैल्यू क्या है, एन ज़ीरो बटा लेमडा। यहाँ पे हमारे पास टी टोटल फाइनली आ जाता है एन ज़ीरो बटा लेमडा, ठीक है। ये हमारे पास टी टोटल आ गया, यानी सभी परमाणुओं के आयु का योग आ गया। तो अब आपको पता है कि औसत आयु कैसे निकालेंगे, तो औसत आयु के लिए देखिए फॉर्मूला हमारे पास शुरू में ही है, यहाँ देख सकते हो औसत आयु। तो औसत आयु क्या होगा, इसलिए औसत आयु टाउ बाबा क्या हो जाएगा, टी टोटल। तो टी टोटल हमारे पास क्या है, तो टी टोटल बटा एन ज़ीरो आएगा, है ना। फार्मूला देख लो, टी टोटल बटा एन ज़ीरो। तो टी टोटल हमारे पास है एन ज़ीरो, अब बटा क्या है हमारे पास, लेमडा, वो भाग करना है किससे, एन ज़ीरो से। तो अब एन ज़ीरो से एन ज़ीरो क्या होगा, कट जाएगा। समझ में आ रहा है बात। लेमडा बट्टा में था तो नीचे आ जाएगा ना, आपको पता है कि एन ज़ीरो से एन ज़ीरो कट जाएगा। तो क्या आएगा हमारे पास, वन बटा लेमडा आ जाएगा। यानी कि हमारे के पास औसत आयु जो आ गया वो कितना आ गया, वन बटा लेमडा आ गया, ठीक है। तो हमारे पास देखो औसत आयु कितना आ गया, वन बटा लेमडा आ गया। अब यहाँ पे जो औसत आयु हमारा आया है वो क्या है, तो आप देख सकते हो कि हमारा जो औसत आयु आया है वह रेसिप्रोकल है, व्युत्क्रम है किसका, लेमडा का। लेमडा यहाँ पे क्या था, छह समीकरण, छह नियतांक, विखंडन नियतांक, ठीक है। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे अतः किसी, अतः किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ का की औसत आयु, सॉरी की औसत आयु क्षय या विखंडन नियतांक का व्युत्क्रम होता है। ठीक है? तो आपने देख लिया, यानी कोई भी रेडियो सक्रिय पदार्थ होगा, उसका जो औसत आयु क्या निकलने वाला है? तो जो क्षय या विखंडन नियतांक लेमडा है, उसी का क्या होगा? व्युत्क्रम होगा। अब ये क्षय और विखंडन नियतांक क्या होता है, इसके लिए भी वीडियो हम बना चुके हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो अब ये टॉपिक यहीं पे खत्म हो गया है। अगला टॉपिक में हम लोग देखेंगे कि जो अर्ध आयु है और औसत आयु, उसमें क्या संबंध है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू. अगर आपको समझ में आता हो तो पूरा वीडियो लेक्चर देखें, बार बार देखें तो अच्छे से समझ में आएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।